आज की वीडियो में टर्की के विजिट वीज़ा के बारे में आपको बताऊंगा और वीडियो अगर आपने एंड तक देख ली तो विदाउट एनी ट्रैवल एजेंट आप खुद से जाके वीज़ा अप्लाई कर सकेंगे। जस्ट जाके आपने फ़ीस पे करनी है और आपका सारा जो प्रोसेस है वो इजीली हो जाएगा। जो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए वो भी आपको बताता हूँ, सारी जो डिटेल है, मेरा अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने जो टर्की का वीज़ा कैसे हासिल किया था विदाउट एनी ट्रैवल एजेंट, वो सारा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, इससे ज़रा मोटिवेशन होती है मज़ीद वीडियोज़ बनाने के लिए। मैं आपको बताता चलूँ कि मैं कोई ट्रैवल एजेंट नहीं हूँ, ना मैं वीज़ाज़ का या इमिग्रेशन का काम करता हूँ। मेरी जितनी भी वीडियोज़ होती हैं मेरी अपनी रिसर्च पे बेस करती हैं। अब जो टर्की का वीज़ा मैंने खुद से कैसे अप्लाई किया था और मुझे वीज़ा कैसे मिला था, क्या क्या मैंने डॉक्यूमेंट्स लगाए थे, वही अपना जो एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। और इंतहाई ईजी वीज़ा है और इसकी रेशो बहुत अच्छी है। आप इजीली टर्की का वीज़ा हासिल करके आप अपनी अच्छी एक ट्रैवल हिस्ट्री बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Shahzain Yasir. आज हम बात करेंगे टर्की के विज़िट वीज़ा के बारे में, जो पाकिस्तान में रहते हुए आप ख़ुद से उसको ईज़िली अप्लाई कर सकते हैं। आपको किसी भी किस्म के ट्रैवल एजेंट की, किसी की गाइडेंस की ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो अगर आप मेरी पूरी वीडियो देखते हैं तो टर्की का वीज़ा आप इजीली जाके ख़ुद अप्लाई भी कर सकते हैं और होपफुली आपको वीज़ा इजीली मिल भी जाएगा, क्योंकि इसका प्रोसेस जो है बहुत ज़्यादा ईजी कर दिया गया है। टर्की का वीज़ा पहले जेरीज़ के थ्रू अप्लाई किया जाता था, लेकिन अब इन्होंने टोटली जो प्रोसीजर है अपना वो चेंज कर दिया और एनातोलिया ट्रैवल सर्विस है जिसके थ्रू हम अब टर्की का वीज़ा अप्लाई करते हैं। और पाकिस्तान के बड़े शहरों में इसकी सर्विस मौजूद है, लाहौर में, इस्लामाबाद, कराची, पेशावर और फैसलाबाद में। आलमोस्ट नौ सिटीज़ हैं पाकिस्तान में जिसमें एनातोलिया ट्रैवल सर्विस का ऑफिस है। तो लाहौर में भी है। ऑफिस की लोकेशन का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। एनातोलिया ट्रैवल सर्विस की वेबसाइट पे जाके भी आप विज़िट कर सकते हैं। और टाइमिंग जो है इसकी ऑफिस की वो थ्री टू नाइन होती है। अगर आपने अपना पासपोर्ट कलेक्ट करना है तो उसके लिए फाइव तक होती है, नौ से पाँच बजे तक। अब बात करें टर्की के विज़िट वीज़ा के लिए डॉक्यूमेंट्स कौन से रिक्वायर हैं। इसकी सबसे अच्छी बात आप जो मुझे लगती है कि आपको मैं जो अब डॉक्यूमेंट्स बताने लगा हूँ, ये डॉक्यूमेंट्स लेके आपने एनातोलिया ट्रैवल सर्विस के ऑफिस चले जाना है और जाके जैसे आप बैंक में एक टोकन लेते हैं और वो टोकन लेके आपने बैठना और अपने टर्न का वेट करना है। आपने उसके अलावा कोई एप्लीकेशन फिल करके नहीं लेके जानी। इसीलिए मैं कहता हूँ कि किसी भी ट्रैवल एजेंट के पास जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको मैं जो डॉक्यूमेंट बताने लगा हूँ ये आपने सिर्फ अपने साथ लेके जाने हैं। डॉक्यूमेंट्स भी इंतहाई ईजी हैं, ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो ईजीली आप हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले बात करें कि स्टेटमेंट आपको चाहिए होगी, लास्ट थ्री मंथ्स की स्टेटमेंट चाहिए होगी। चाहे आप जॉब करते हैं या आप बिज़नेस करते हैं, आपको थ्री मंथ्स की स्टेटमेंट चाहिए। सिक्स मंथ्स की ले जाएँ वो भी बेहतर है, लेकिन एनातोलिया ट्रैवल सर्विस की जो वेबसाइट पर लिखी है वो थ्री मंथ्स की आपकी बैंक स्टेटमेंट है। तो बैंक स्टेटमेंट आप बैलेंस कितना होना चाहिए, आपका क्लोजिंग बैलेंस जो है आजकल के हिसाब से ऑलमोस्ट पाँच से सात लाख के करीब आपका क्लोजिंग बैलेंस होना चाहिए, चाहे आप बिजनेसमैन हैं चाहे आप एम्प्लॉई हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपके बिज़नेस के डॉक्यूमेंट्स, बिजनेस की जो रजिस्ट्रेशन है या चैम्बर ऑफ कॉमर्स का आपका सर्टिफिकेट होगा वो आपको चाहिए होगा। अगर आप एम्प्लॉई हैं तो आपको एम्प्लॉयमेंट लेटर चाहिए होगा। उसके अलावा आपको लास्ट थ्री मंथ्स की सैलरी स्लिप्स चाहिए होंगी। इसके अलावा आप अगर मैरिड हैं आपको एम आर सी चाहिए होगा, मैरिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए होगा और एफ आर सी भी आपको चाहिए होगा, फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। इसके अलावा आपको होटल की बुकिंग का चाहिए होगा। होटल बुकिंग में सिर्फ आपने रिजर्वेशन ही करवानी है, आपने कंफर्म बुकिंग नहीं चाहिए होती है। जो बुकिंग आप इजीली बुकिंग डॉट कॉम या अगोडा डॉट कॉम पर जाके आप इजीली खुद से उसको रिज़र्व कर सकते हैं और वही जो बुकिंग का एक पेज होता है वही आपको सिर्फ चाहिए होता है। इसी तरह फ़्लाइट रिजर्वेशन आपको चाहिए होगी। और जब आपने वीज़ा अप्लाई करना है, जो आप उसमें प्लान दे रहे हैं, सपोज़ आपने नेक्स्ट मंथ का प्लान दिया तो उससे थर्टी डेज़ पहले आपने वीज़ा अप्लाई कर देना है, क्योंकि वीज़ा का जो प्रोसेसिंग टाइम है वो भी आपको बताता चलूँ तो ये फिफ्टीन डेज़ का वीज़ा प्रोसेस टाइम है, लेकिन फिफ्टीन डेज़ से मोस्टली बहुत पहले आपको वीज़ा मिल जाता है। विद इन अ वीक अगर आपकी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग है और क्लियर डॉक्यूमेंट्स आपके सारे, तो आपका visa with in a week आपको मिल जाता है। तीन चार दिन में भी वीज़ा लोगों को मिला है। तो बहुत ही ईजी प्रोसीजर है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। इसके अलावा पोलियो के सर्टिफिकेट की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और ट्रैवल इंश्योरेंस आपको कहीं से बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं है। वो भी जो सर्विस है वहीं पे आपको ऑफिस में ही मिलती है, उसको अलहदा से चार्ज करते हैं। वो सारी डिटेल्स उसकी फ़ीस की है वो मैं आपको वीडियो के एंड पे बताता हूँ। इसके अलावा आपकी ट्रैवल हिस्ट्री क्या है, वो जो भी आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है, इन आउट की जो स्टैम्प्स हैं या वीज़ा स्टिकर जो आपके पासपोर्ट पे लगे हुए हैं उनकी कॉपीज़ आपको फ़ोटो कॉपीज़ चाहिए होंगी, वो आप साथ लेके जाएंगे, वो भी आपके उस फाइल के साथ अटैच हो जाएंगी। ट्रैवल हिस्ट्री का एक फॉर्म वहाँ पे आपको ऑफिस में भी दिया जाता है, वो एक सिंपल सा फॉर्म होता है, उसमें आपने बताना होता है कि आपने कौन कौन से कंट्रीज़ विज़िट किए हैं। सिर्फ कंट्री का नेम लिखना है, इन कब हुए हैं, आउट कब हुए हैं, जस्ट वो एक डिटेल होती है। जितने भी कंट्रीज़ आपने विज़िट किए हैं उसमें आपने वो मेंशन करना होता है। और आपने अगर कहीं पे ट्रैवल नहीं भी किया हुआ तो फिर उसकी ज़रूरत नहीं होती है आपको, लेकिन अगर आपकी कोई थोड़ी बहुत ट्रैवल हिस्ट्री है तो वो आपको वहाँ पे मेंशन करनी पड़ती है। टर्की के वीज़ा की रेशो बहुत ज़्यादा है इस टाइम पे, almost ninety to ninety five percent visas approve हो रहे हैं पाकिस्तानियों में। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आपने किसी भी किस्म का कोई फेक डॉक्यूमेंट नहीं लगाना। बैंक स्टेटमेंट भी बड़ी मिनिमम सी रिक्वायरमेंट है उसकी, तो बैंक स्टेटमेंट ये अपनी खुद से बना लें। तीन मंथ्स की आपने बैंक स्टेटमेंट बनानी है तो वो आपको ईजिली बना सकते हैं। बैंक स्टेटमेंट के साथ आपको बैंक मेंटेनेंस सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा, वो भी आपने साथ अटैच करना होगा। और पिक्चर, सबसे मेन जो चीज़ है, पिक्चर्स आपको चाहिए होंगी। पिक्चर्स का जो साइज़ है वो टू बाई टू की आपको पिक्चर चाहिए होगी वाइट बैकग्राउंड के साथ टर्की के वीज़ा के लिए। और इसमें जो बहुत ज़रूरी बात है, बहुत अहम बात है जिसमें आपके पैसे भी बच सकते हैं, आप ये जो फ़ोटोज़ हैं ख़ुद से बनवा के ले जाएँ, तीन चार फ़ोटोज़ की ज़रूरत होती है। तो टू बाई टू की मैट फिनिश जो पेपर होता है ना, उस पर आपने उसका वो प्रिंट लेना है, शाइन वाले पेपर पे नहीं लेना, क्योंकि मोस्टली ऐसे हुआ है, मेरे लास्ट टाइम एक दोस्त ने अप्लाई किया था तो वो जो शाइन पेपर वाली फ़ोटो होती है वो साथ लेके गए, तो उन्होंने कहा जी नहीं ये एक्सेप्टेबल नहीं है, आपको मैट पेपर वाली जो थी फ़ोटोज़ हमें वो चाहिए होती है। तो वही फ़ोटोज़ अगर आपको उस ऑफिस से बनवानी पड़ती हैं तो आलमोस्ट दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपया चार्ज करते हैं एक बंदे का। तो अगर आप फैमिली वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, दो तीन लोग आपके हैं या चार लोग हैं, तो आलमोस्ट दस हज़ार रुपये आपको देने पड़ सकते हैं फ़ोटोज़ के लिए। तो फ़ोटोज़ जो है टू बाई टू की मैट फिनिश पेपर पे उसका प्रिंट आपने साथ लेकर जाना है। तो ये थे जी सारे डॉक्यूमेंट्स जो टर्की के वीज़ा के लिए आपको रिक्वायर है। तो देख लें कितनी ईजी रिक्वायरमेंट्स हैं। इसके अलावा कोई भी फॉर्म कहीं से फिल करवाने की ज़रूरत नहीं है, ट्रैवल इंश्योरेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब ट्रैवल इंश्योरेंस का आपको बताता चलूँ, जब आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, वीज़ा की फ़ीस पे करते हैं, तो ट्रैवल इंश्योरेंस आपको तीन माह की रिक्वायरमेंट उसकी होती है, तो वो उसी ऑफिस से ही आपको दी जाती है ट्रैवल इंश्योरेंस, और उसका वो सेपरेट से चार्ज करते हैं। अब वीज़ा की फ़ीस के बारे में आपको बताता चलूँ, वीज़ा फ़ीस जो टोटल बनती है वो आलमोस्ट पचास से पचपन हज़ार के दरमियान बनती है, जो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। यही फ़ीस आज से दो साल पहले साल पहले बहुत कम होती थी, दो साल पहले तो बहुत ही कम होती थी, आलमोस्ट अठारह हज़ार के करीब होती थी। अब ये फ़ीस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, डॉलर के रेट के अकॉर्डिंग लिया। उसको मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि वीज़ा की जो फ़ी है वो आलमोस्ट सिक्सटी फाइव डॉलर्स है। तो वीज़ा प्रोसेसिंग फ़ीस है वो जो अपनी सर्विस का चार्ज करते हैं वो सिक्सटी डॉलर्स है, और ट्रैवल इंश्योरेंस जो है वो आपकी फोर्टी फाइव डॉलर्स है। तो इसको अगर टोटल किया जाए तो ये वन सेवेंटी डॉलर्स बनते हैं। तो पाकिस्तानी रेट के हिसाब से देख लें almost fifty fifty two thousand almost ये बन जाते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स जो आपको बताएँ ये सारे आप साथ लेकर जाएँ, और पिक्चर्स का स्पेशली ज़रा देख के वो पिक्चर्स आप लेके जाएँ साथ टू बाई टू की मैट फिनिश वाली फ़ोटोज़, ताकि आपको पिक्चर्स वहाँ से बनवाने की ज़रूरत ना पड़े। और इसके अलावा ज़रूरी बात, जो सारी आपकी पेमेंट है, वीज़ा की जो फ़ीस है, ये आपने कैश फॉर्म में देनी होती है, वहाँ पे कार्ड एक्सेप्टेबल नहीं होता, आपने कैश फॉर्म में ही सारी फ़ीस जमा करवानी होती है। और ये जब आप फ़ाइल अपनी जमा करवा देते हैं, फ़ीस भी पे कर देते हैं, तो अंदर ऑफिस का एक प्रोसीजर है, उसमें पहला जैसे काउंटर्स होते हैं बैंक में, आप पहले काउंटर पे जाएंगे, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप गैदर करेंगे, जो जो चीज़ें उन्हें चाहिए वो आपसे मांगेंगे चेक लिस्ट के अकॉर्डिंगली। ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स की जो चेक लिस्ट है वो भी आपको वेबसाइट पे इजीली अवेलेबल है, उस पर जाके आप चेक कर सकते हैं कि मज़ीद कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं। मैंने ऑलमोस्ट सारे डॉक्यूमेंट्स ही आपको बता दिए हैं, जो कोई रह गया तो आप उसमें डिटेल उसको पढ़ भी सकते हैं, लेकिन मैंने कोशिश की है कि मैं सारे डॉक्यूमेंट्स आपको बता दूँ। तो बहुत ही ईजी प्रोसीजर है, कहीं पे अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। कोई आपको कहे जी आपको अपॉइंटमेंट ले देते हैं, आपको जल्दी अंदर ले जाएंगे, आपका जल्दी नंबर आ जाएगा, तो within one one and half hour आपका सारा काम होके आप बाहर आ जाते हैं। और जब आप फ़ीस जमा करवाते हैं, वो जो फ़ीस की स्लिप है उसको आपने संभाल के रखना है, क्योंकि जब आपको आपके पासपोर्ट कलेक्शन का मैसेज आएगा तो वो आपने फ़ीस जो है, फ़ीस स्लिप जो है वो आपने साथ लेकर जानी होगी। फ़ीस स्लिप आप जब दिखाएंगे तो आपका पासपोर्ट आपको वापस कर दिया जाएगा।
ये थी जी आज की वीडियो Turkey visit visa के बारे में। इंतहाई इजी प्रोसीजर है और वीज़ा रेशो भी बहुत अच्छी है और प्रोसेसिंग टाइम भी देख लें तकरीबन पंद्रह दिन का है और बड़ी जल्दी आपको वीज़ा मिल जाता है और डॉक्यूमेंट्स भी कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब ये मेरी वीडियो देखने के बाद आपको समझ आ गई होगी कि आपको किसी भी ट्रैवल एजेंट के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जो डॉक्यूमेंट्स आपको बताए हैं ये डॉक्यूमेंट्स लेके सीधा उनके ऑफिस चले जाएं। ऑफिस की Location भी आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है और आप वो Location लगाएं अपने मोबाइल से और आप डायरेक्टली ऑफिस चले जाएं, एनातोलिया ट्रैवल सर्विसेज, वहाँ पे जाके अपने डॉक्यूमेंट्स उन्हें दें और फ़ीस पे करें और अपना वीज़ा फ़ाइल करें और कुछ दिन का वेट करें और उसके बाद होपफुली आपको टर्की का वीज़ा ईज़िली मिल जाएगा। तो ये थी जी आज की वीडियो। होपफुली आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और किसी भी किस्म का कोई क्वेश्चन है वो आप ज़रूर कर सकते हैं, मैं आपको उसका आंसर करने की कोशिश करूँगा। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें। मोस्टली लोग मेरी वीडियोस देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, पता नहीं इसमें कितनी मेहनत होती है। जस्ट एक थंब भी आपने करना है और चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में।